हमारी चैनल ग्यान विशेश को सब्सक्राइब करो और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन दबाएए दोस्तों फलो का राजा कहलाने वाला आम छोटे हो या बड़े हर किसी उम्र का एक पसंदिदा फल है दर्दी पर सायद ही कोई पतनसीब इंसान होगा चिसे आम खाना पसंद नहीं होगा इसलिए तो यह फलो का राजा है गर्मियों का मोसम आने का आगाज होते ही हर कोई आम का इंतजार बेसबरिसे करता है आम बेहत स्वाधिष्ट, मीठा और लजचीची फल होने के साथ ही अवसधिय गुणों से बरा होता है लेकिन इसके स्वास्थ लाब लेने के लिए आपको अगले साल तक का इंतजार करना पड़ता है आम के पल में जितने फाइदे होते हैं इससे कई ज़्यादा आम के पत्तों के फाइदे होते हैं इसके स्वास्थ लाब लेने के लिए आपको अगले साल का इंतजार नहीं करना पड़ता है तो दोस्तों आज हम बात करेंगे आम के पत्तों के फाइदे के बारे में तो आये जानते हैं कि हमारी सहत के लिए आम के पत्ते कितने फाइदेमंद होते हैं आम की पत्तियों का उप्योग धार्मिक पुजा और अनुष्ठानों में भी किया जाता है इसके अधिरिक तभी आम की पत्यों का उपयोग कई प्रकार की बीमारियों को ठीक करने के लिए किया जाता है। आम की पत्यों में एंटि ओक्सिडेंट और विटामिन A, B और C पाये जाते हैं, जो अच्छे स्वास्ते के लिए बहुत लाबकारी माने जाते हैं। दोस्तों सबसे पहले आम की पत्यों को लाकर सच्छे पानी से दोकर साब कर लिना चाहिए। फिर इसके छोटे छोटे टुकडे करके इसका उपयोग कर सकते हैं। आम के पत्यों का अर्क अस्थमा और डायबेटेज के मरीजों के लिए फायदेमंद होता है। पत्यों करने से पत्री की समिश्या ठीक हो जाती है। इसका रोजाना सेवन करने से किड्नी और लिवर स्वस्थ बनते हैं। इस पत्यों में फायबर काफी मात्रा में पाया जाता है जो पेट से जुड़ी हर समिश्या को दूर करता है। आम की पत्यों को रात बर पानी में पिको कर रखे और सुबह उठकर चान कर उस पानी को पीने से पेट की परिश्या ठीक होती है। दूस्तों आम की पत्यों का नित्ति सिवन करने से डायबिटीज कंट्रोल में रहता है। ये ब्लड में सुगर के लिवल को कम करता है। इस पत्यों में एंटी बेक्टिरियल कुन पाये जाते हैं जो पेट से जुड़ी हर समिश्या दूर करता है। किसी व्यक्ति को ट्यूमर चैसी खतरनाग परिशानी है तो ये आम की पत्यों का सिवन करने से ठीक हो सकती है। अगर आम के पत्ये ताजा न मिले तो पत्यों को सुखा कर पावडर बना कर रखे फिर जब चाहे उस पावडर का आप प्रयोग कर सकते है। रोजाना आम के पत्यों के पावडर को 10-15 क्राम की मातरा में पाने में उबाल कर ठंडा होने के बाद इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसका नित्य प्रयोग करने से कई प्रकार की भीमारिया ठीक होती है। तो दोस्तों ये थी आज की महत पूर्ण चानकारी। वीडियो पसंद आने पर लाइक करे, सेर करे और चैनल को सब्सक्राइब चरूर करे। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर एक नई जानकारी के साथ। आपका दिन सुभो मंगल हो।